दन्यवाद आदरेणी अध्यक्ष महदे, आपने मुझे इस बिल पे बोलने का मौका दिया, और इस मौके पे चोका कैसे होगा, तो मुझे किसी और के बाद बोलने का मौका दिया, तो जिन्नोंने इतनी मुबारक बाते दी, तो उनको भी दो-चार मुबारके हम भी दे दे, उस मुबारक पे एक मैं बात कहना चाहती हूँ, बहुत सारे लौ, उसकी अभ्यास, विशारत यहां पे बैठे हुए हैं, जो अपनी महिलाओं के लिए सब तंग आगे हैं पहली शादी में, यह मैंने देखा, लेकिन जब वो मुबारक बात दे रहे हैं, मुझे एक बात का इल्म हो रहा है, कि समझो यह मुबारक बात हम सब को दे रहे हैं, यहां पे बैठे चचा हैं जो चिला रहते हैं, यहां पे बैठे हम सब हैं, मैं भी एक बेटी की मा हूँ, कल जाके गल्ती से आपके परिवार में, एक खुशाल परिवार में, उस बेटी को, वाट्साप प कहानी याद है मैं खुद मराठी माध्यम में पढ़ी हूं अध्यक्ष मौद है तो अंग्रेजी हम एक दसवी बारवी साल के होने के बात सीखते हैं तब ही और शी का मतलब थोड़ा बहुत सीखते सीखते आगे पढ़ रहे थे मैंने एक बार अपने पिजाजी को आके पूछ कि बाबा ही और शी हाओ इस प्लेस अभी छोटी दी कोई भी हम सवाल पूछ लेते हैं वो कहते ही पुरुष होता है और शी महिला होती है लेकिन ही तो पुरुष होता है लेकिन ही के पहले एस लगाया है क्योंकि सुपीरियल टू ही वो महिला शी होती है यह मेरे पिजाजी कि उसी superior to he को वो ताकत देना चाहते हैं आगे बढ़ाना चाहते हैं और इसके लिए ये बिल लाया है विवा पद्विजी के बारे में जब हम बात करते हैं इसे sacred institution आप उसको business कहते हैं क्या कहते हैं मुझे पता नहीं उसको क्या कहते हैं लेकिन हमारे विवा में एक पवित्र संसकार माना जाता है और इस पवित्र संसकार भो वो कोई भी धर्म हो जात हो हर वक एक पुरुष और महिला जब शाधी करते हैं वो हिंदू हो मुसल्मानों क्रिशन हो Insigness in health I am with you जब मैं शाधी कर रहा हूँ तो मैं तुम्हारे साथ रहूँगा मैं तुम्हारे साथ रहूंगी जब सपत पदी में हम शपत लेते हैं तो हर साथ सवालों पे हम एक दूसरे के साथ रहे जएं यह विचार लेके हम चलते हैं और मैं मुबारक बात इसलिए देना चाहती हूँ कि इसी पद्धती को हर किसी को उस ताकत के रूप से हम आगे बढ़ाना जाते हैं। धर्म की परिभाशा हर कोई अपने रूप से बता सकता है। धर्म की परिभाशा अपने रूप से कोई भी उसको आगे ले जा सकता है लेकिन धर्म की परिभाशा के साथ जिस समाज में हम रह रहे हैं उस समाज की परिभाशा भी धर्म के साथ आगे बढ़नी चाहिए आज समाज बदल रहा है समाज ये विचार कर रहा है कि जिस रूप स चले सती की प्रता हो, वो चाइल्ड मैरेज हो, वो कोई भी विशे हो, उसमें भी समाज की सुधारक, उस विचारों को, उस कानून को आगे बढ़ाने के लिए समाज सुधारक आगे बढ़ रहे थे, और उस समाज सुधारकों ने इसको आगे बढ़ते, 1956 में हमें भी डिवोस कानून ये भी कहता है गांदी जी के तीन बंदर हम कहते हैं कि बुरा सुनना नहीं चाहिए बुरा बोलना नहीं चाहिए और बुना कहना भी नहीं चाहिए लेकिन कानून ने समाज में हमें ये सिकाया है कि बुरा हो तो उसे सहना भी नहीं चाहिए और उस सहने के खिलाफ हम स सबसे जादा साइंटिस्ट महिलाएं है और अभी भी हम मुबारक बात दे रहे हैं कि महिलाओं को ट्रिपल तलाग दे दिया तो चल जाएगा कुछ नहीं होता उसके वारे में हम क्या कर सकते हैं मुझे दुख यह होता है कि यहां पे महिला सांसद हम सब बैठे हुए हम प्लेन में कहा जाना चाते हैं और कहा नी जाना चाते हो तो बाद में ते करेंगे हमें जो सुप्रीम कोट ने कहा है उस सुप्रीम कोट को हम मानते हैं कि भाई जेल केसे जाए, भाई ऐसे केसे जाएगा हमारा जेल, यह आप समाच उधार के बारे में बात नी करें, मेरे भाईयों के चिलाव बात करें, लिकिन मेरे सदन में यही प्रश्मे करना है, जब अपने घर की बहु बेटी पे, कोई SMS पे कहेगा कि तुमको हमने तलाग दे दिया, उसको राष्टे पे ले आएगा, तो उस राष्टे पे आने वाली लड़की के लिए, यह गलत नहीं होगा कि हम सिर्फ चुप रहें, यह हम चाहे, कभी भी अपनी बहु बेटी पे कोई आग भी उठा के खड़ा रहता है, तो हम कहते कि हम को छोड़ेंगे नही तो क्यों हम यह कानून नहीं बना सकते हैं, कि जो यह करेगा, पहला, दूसरा, तीसरा, जेल में जाएगा, लेकिन चौथा, पांचवा सोच के बोलेगा, तलाक बोलू या ना बालू, इसलिए यह कानून बनाया गया है, इस सदन में चर्चा क्यों हो रही है, यह चर्चा पसंद नहीं, तलाक तलाक तलाक, मुझे पांच और औरतों की शकल पसंद है, जैसे एक ही शादी एक बार जनमुझ का रिष्टा नहीं होता है, तो तलाक तलाक तलाक, यह तलाक है, महिलाओं की जिन्दकी सहथ खेलना, और उस प्रताड़ना पे, हम सब ने उस पे सब्नाते हैं, रिपाँम is all about society, हम यहाँ पे महिलाओं सोशल रिफॉर्मर्स भी है, जैसे हम कानून बनाते हैं, कानून के रूप से सोशल रिफॉर्म भी होना चीए, हमारा सिर्फ काम यह नहीं की कानून बनाते रहाए, हमारा काम उस से आने वाली जनता को समाज को हम आग कर दे रहे हैं उन दस लाख महिलाओं की बात तुनिए जिन्हों ने आपको पेटिशन साइन करके जी कि वो हर एक मेरी मुस्लिम बहन कह रही है कि मुझे नहीं कर सकती है सब कुछ मुझे तुम राफ्ते पे फेक नहीं सकते और यहां पर कानून पर कानून बताए जा रहे हैं कानून को तो समर्थन दीजिए हर वक्त प्रिवेंशन बेटर होता है कि और से यह कानून उस रूप से प्रिवेंशन है और इस प्रिवेंशन को हमने समर्थन देना चाहता है मैं इसमें थोड़े बहुत सजेशन भी करना चाहती हूँ कि महिलाओं के सम्मान और सम्मान और स पिता को यह लगे गा से कि उसकी बेटी को बोला जाए कि तुमको हम दहेश तो लेंगे लिकिन तुमके तुमके तुम्हारे साथ शादी नी रखेंगे तो इस रूप से यहां पर बैचे जो सारे पिता यह सोचते नहीं यह प्रताड़ना अपनी बेटी बहु के आप देखनी पड़ी हुई है आप इसको एच में लेंगे तो इसका बहुत बड़ा फाइदा होगा जिस सुपीरियर ही के बारे में हम बात करें उस धर्म उस सुधार उसके लिए जहां हम थड़े हैं उसी महिलाओं के लिए हम आगे बढ़ना चाहते हैं आधने प्रधानमंतरी मोधी ज ओड़ी ने जब करोड उजवला योजना से फिलिंडर दिये महिलाओं की सुधुर्श और सम्मान के लिए शौचाले दिया तब यह सोच कि दिया था कि यह मेरी मुस्लिम बेहने मेरी यह बहने मेरी वो बहने नहीं महिलाओं को कभी भी आप जाती और धर्म में बात नहीं स जाती हूँ, कि जिस प्रकार से, ये कहा जाता है, कि ये अनपड जगाओं पे होता है, ठिपल तलाग गाओं में कहीं जाते तो वहां पे होता, तो नहीं होता है, आपने जयपूर के आफरीन के कहानी से नहीं होगी, एंबेटी की, ऐसे बहुत सारी कहानिया है, पढ़ीलिकी लड़की पती ने छोड़ दिया और ट्रिपल तलाग दे दिया मैं यही चाना जाती हूं कि सुप्रीम कोट ने हमें जो अवसर दिया है यह सोभागे हमारा कि इस अवसर को हम आगे ले जा रहे हैं जिस प्रकार से प्रदानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने इस चुनाओ के बा कहीं कोई बात न चुप जाए ऐसी एक खौफता सफर में उनसे कहीं कोई बात न चुप जाए ऐसी जो साथ छोड़ दे हमसफर मेरा कहकर तलाग बिद्दत के वो तीन बोल तू क्या देगा तलाग कायर आज इंसाफ हुआ खुदा की अबादत पर ये बिल आ जाए उस पर तो महिला कह रही है कि तू क्या देगा तलाग के कायर आज इंसाफ हुआ खुदा की इबादत पर सदियों की खाक में से एक चिराग सुलगाया है आज पहली बार मुझे मुझे से मिलवाया है ऐसी यो मुस्लिम मेहन बोल रही है चहाबानों की तकलीव की खाक से शाइरा ब रवी शंकर प्रसाद जी को धनेवात देना चाहती हूं कि ये बिल बिल सिर्फ महिला से शक्ति करंण का नहीं है पूरे विश्व को हमारी ताकत दिखाने का है कि हम सब सबका साथ सबका विश्वार और सबको साथ मिलेके महिलाओं को सम्वान देके महिलाओं को आगे कि नारी तू नाराय नहीं ती यह सिर्फ विचार धारा नहीं है तो हम करके दिखाते हैं यह करके हम बिल को आगे बढ़ाएं और उसका मैं समर्थन देना चाहती हूं बहुत-बहुत धन्यवान त्री एम आरिव साथ